दोस्तों नमस्ते मैं हूं आपके साथ अजीत यादो आप देख रहे हैं नई द्रिष्टी आज के इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे मोच्छदा एकादसी 2020 में कब है सुभ मुहूर्थ और ब्रत करने की बिधी एवं पारण तिथी और ब्रत करने का महत्व क्या है ये सब जानेंगे लेकिन बीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक हमारे इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और बीडियो पसंद आएगी तो बीडियो को लाइक करेंगे और इस बीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करेंगे मोक्षदा एकादसी का तातपर है मुह का नास करने वाली इसलिए इसे मोक्षदा एकादसी कहा जाता है द्वापर यूग में इस दिन भगवान स्री किष्ण ने कुरुचेत्र में गीता का ग्यान दिया था अत्व इस दिन गीता जैनती भी मनाई जाती है मुक्षिदा एकादसी के दिन भगवान स्री किष्ड, महर्सी बेद ब्यास और स्री मत भागवत गीता का पूजन किया जाता है इस ब्रत की पूजा बिधी इस प्रकार है ब्रत से एक दिन पूर्व दस्मी तिथी को दोपहर में एक बार भोजन करना चाहिए ध्यान रहें रात्री में भोजन नहीं करना चाहिए एकादसी के दिन प्रातह काल उठकर इसनान करें और ब्रत का संकल्प लें ब्रत का संकल्प लेने के बाद भगवान स्री किष्ड की पूजा करें उन्हें धूप, दीप और नबैद आधी अरपित करें वहीं रात्री में भी पूजा और जागरन करें एकादसी के अगले दिन द्वादसी को पूजन करने के बाद जरूरत मंद व्यक्ति को भोजन वदान देच्छिडा देनी चाहिए इसके बाद भोजन ग्रहन करके ब्रत को खोलना चाहिए इस ब्रत के प्रभाव से मनुष्य के पुर्वजों को मुक्ष की प्राप्ती होती है और उन्हें कर्मों के बंधन से मुक्ती मिलती है वहीं इस ब्रत को करने से मनुष्य के पापों का नास होता है मान्यता है कि इस दिन भागवान स्री किषड ने अर्जुन को गीता का संदेश दिया था इसलिए इस उपलक्ष में मुक्षदा एका दसी पर गीता जैनती मनाई जाती है भागवत गीता के चिंतन से अज्ञानता दूर होती है और मनुष्य का मन आत्म ज्यान की और अग्रसर होता है इसके पठन पाठन और स्रवन से जीवन को एक नई पिरणा मिलती है वही इस देन स्री मत भागवत गीता भागवान स्री किस्र और महरसी बेद ब्यास का बिधी पुर्वक पूजन करके गीता जैनती उच्षव मनाया जाता है तो दोस्तों इस साल 2020 में मुक्षदा एका दसी कब है ब्रत पारण से लेकर सुब मुहुर्त की सभी जानकारी आपको स्क्रीन पर दे रहा हूं यहां से ध्यान पुर्वक देख लेना तो मित्रों यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं फिर मिलेंगे किसी और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद